बस्पानेता डॉक्टर विजेश कुमार के नेतरित में शहीद कुदिराम बोस इसमारा कस्ताल पर इश्रधानजली सभास सहकेंडल मार्च का यूजन किया गया जहाँ पतरकार शीवशंकर जाको श्रधानजली दीगे जिनकी विगत दिनों अपराधियों निर्मम हत्या कर द देश के हातरस में सथसंग के बाद मचे भगदर में जाने गवाने वाले सभी मर्तकों को विनमर श्रधानजली दीगे श्रधानजली सभा के उपराण शहीद कुदिराम बोस इसमारा कस्ताल से सरीय अगंज टावर होते हुए कल्यारी चौक तक निकाला गया मासपानेता रक्ट विजेश कुमार ने मरतकर शिवशंकर जाग के परिवार को पांस लाक रोपे मुआफजा और परिवार को नौकरी देने की मांग प्रशाशन से की है इश्रदान जली सभा से केंडल मार्च में राजी वरंजन सिंग और फचोटन बहुजन समाच पार्टी के प्रदेश सचेव संत लाल राम जदादेश राजी इंदर कुमार बिट्टू पिंकू सहित सैकुरू लोग मौजूद रहे प्रशाशन ब्रशाशन ब्वस्था का इस्थिति है एक दम लचर से भी लचर से लिए आज एक जगा कोई विजनेस मैं एक दूश्रे जगा नहीं जा पाता है कहीं किसी का कोई सेफ्टी नहीं है हर जगा कानून का समझी एक भज्जी उड़ रहा है तो हम लोग डीम से मिल के बात को रखेंगे और आज मौन जुलू से लोग में हम इस जागिरितिक बनाना चाहते हैं कि आज के देट में लोग ही समझे कि वहुजल समाथपाटी का एक एक कार करता है इसके लिए विरोध कर सरक पर उतर रहा है और इससे भी जादा इससे भी बड़ा तयारी के साथ करता है अभी हमनों बहुन जुलू से आगे हैं इसके प्रदेश में कानून ज्यवस्ता की इस्तिति दिन प्रति दिन बद से बत्तर होती जा रही है कि आए दिन कहीं आप देखेंगे कि गोली चल रही है कहीं कुसी की वत्तिया हो जा रही हा है कहीं अफ़रन हो रहा है कहीं छिंतए की घटना हो रही है क्यों लूट की घटना हो रही हैं मोरह सब के विरोध में और, यहां जो अस्थानिय पद्रकार कर सबना किर मारे गया है उनकी स्रध्ध्ध्हांजली में और हा्थ्रस में एक सत्संग हुआ, और सत्संग के बार जो भग्द्र मचे उसमें सेहु लोग मारे गया है इसके अलावा हम लोगों ने अभी एक खैंडल मार्च उंकालने का पैसला लिया है क्योंकि सहर में मुझफरपूर में खास कर कानून व्यवस्था की इस्थिति देन प्रति दिन खराब होती जा रही है अभी आपने देखा कि हमारे जो आपके साथिक है शिवसंकर जाजी आपने के बीच के लोग थे पत्रकार महद है पत्रकार जो चौथा अस्तंभ माना जाता है वह भी सुरक्षित है पताईए एक पत्रकार की हत्या हो जाना एक उसादम में रखता नहीं और एक पारवड बता है पत्रकार कोई छोटा बरा नहीं होता चाहे ओप्रिंट मीडिया के हो चाहे यूट्वर हो सब लोग अपनी अपनी जगह अपने अस्तर से देश की सेवा में लगे हुए है और अगर कोई पत्रकार ना भी हो कोई आम इंसान भी हो तो इसकी रिजानवाल की सुरक्षा करन दोफर में भी गोली चली और सांद में जगान्य अपराध हुआ है ये इसको हम दुरगटना नहीं ये सोची समझी साजिस के तहत हुआ था और गला रेत कर किसी की हत्या कर देना ये निर्दैता की हद है इससे मानवता सरनिसार हुई है इसके विरोध में हम लोगोंने केंडि अब हम लोग केंडिल मार्च निकालेंगे जो यहां से सर्याज इंस्टावर होते हुए कल्यानी चौक पर उसका सिंद्धा है तर्चर विजय एसकुमार बहुजन समाज पार्टी का है लेटिस कबरों के लिए देखते रहेए M.U.Z.News और ताज़ा अपड़ेट पाने के लिए चैनल सब्सक्राइब करना ना भूते